भाजपा को चुनाव मेरे बूथ में बैठा हुआ कार्यकर्ता जिता सकता है।
भरे मंच से बिना लाग लपेट के ऐसी बात कहना सिर्फ अमित शाह जैसे नेता के ही बस की बात है। उनका यही अंदाज उन्हें बीजेपी के सबसे दिग्गज नेताओं में शुमार करता है और उनकी इस बात का वजन और ज्यादा इसलिए बढ़ जाता है क्योंकि वो ये बात बीजेपी के सबसे मजबूत गढ़ मध्य प्रदेश में कह रहे हैं। बीजेपी के लिए आने वाले विधानसभा और लोकसभा चुनाव के लिए जमीनी कार्यकर्ता ही सबसे अहम है। अमित शाह की इस घोषणा ने कार्यकर्ताओं का उत्साह तो बढ़ाया ही, साथ ही इसमें बड़े नेताओं के लिए भी एक साफ संदेश छिपा था। रविवार को इंदौर में अमित शाह ने साफ कर दिया है कि एमपी बीजेपी के लिए पूरे देश में अहम है। वो यहां तक कह गए कि यदि एमपी जीतेंगे तो केंद्र में 50 साल तक बीजेपी रहेगी।
भाजपा को चुनाव कभी भी मंच पर बैठे हुए नेता नहीं जिता सकते। भाजपा को चुनाव मेरे बूथ में बैठा हुआ कार्यकर्ता जिता सकता। पूरे देश भर में सबसे अच्छा संगठन कोई एक प्रदेश में है तो मेरे और आपके मध्य प्रदेश के अंदर है।
शाह ने साफ कर दिया है 2018 वाली गलती दोहराने की गुंजाइश कतई नहीं है और चुनाव में दो ही मंत्र लेकर बीजेपी चलेगी। पहला बूथ पर सक्रियता और दूसरा हितग्राहियों से सतत संपर्क। इधर रविवार को इंदौर में जब अमित शाह अपने कार्यकर्ताओं में जोश फूंक रहे थे तो इंदौर में ही कमलनाथ और दिग्विजय सिंह कन्हैया कुमार के साथ आदिवासी युवा महापंचायत में आदिवासी वोट को साधने की जुगत में लगे थे।
इतने घबराए हुए हैं। अमित शाह जी जो कभी आते नहीं थे मध्य प्रदेश, मोदी जी पाँच साल में एक आध बार आए होंगे, लेकिन लगातार जो आ रहे हैं, ये ये इनका डर है कि मध्य प्रदेश में हिमाचल प्रदेश और कर्नाटक रिपीट होगा, इसलिए डर के मारे ये आ रहे हैं कि शायद वो कार्यकर्ताओं को या नेताओं को समझा पाए कि आपकी हालत ठीक नहीं है, इसलिए जमीन पे उतरो, बूथ पे।
इसमें कोई शक नहीं कि अमित शाह के एक महीने में तीन दौरों के बाद एमपी बीजेपी का चुनाव अभियान एक लय में नजर आने लगा है। इधर कांग्रेस में भी कमलनाथ कॉरपोरेट शैली में आगे बढ़ने की कोशिश में लगे हैं। जाहिर है एमपी में इस बार चुनाव सियासत के विद्यार्थियों के लिए भी एक केस स्टडी बन सकता है। Bureau report, Bansal news.
सवाल नंबर एक, क्या अमित शाह का बयान चुनाव से पहले कार्यकर्ताओं में जोश फूकने की कवायद है? सवाल नंबर दो, शाह की बात में क्या वरिष्ठ नेताओं के लिए भी कोई संदेश छिपा है? सवाल नंबर तीन, बीजेपी संगठन के सामने कमलनाथ की कॉरपोरेट शैली कितना काम करेगी?
नमस्कार, मैं हूँ शरद द्विवेदी और हमारी खास पेशकश आज का मुद्दा में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज का विषय है कार्यकर्ता ही खास। निश्चित तौर पर पॉलिटिकल पार्टीज़ की अगर हम बात करें तो ये कार्यकर्ता ही है जो, जैसे एक फिल्म डायरेक्ट होती है तो डायरेक्टर उतना चर्चित नहीं होता है, हालांकि अब तो स्थितियां बदल गई हैं, लेकिन डायरेक्टर ही नहीं पूरी टीम रहती है। लेकिन मुख्य रूप से आप कह सकते हैं कि कैप्टन ऑफ द शिप जो है वो डायरेक्टर होता है। ऐसे ही अगर राजनीतिक दलों की फिल्म हिट कराने के लिए कोई जिम्मेदार है तो वो कार्यकर्ता है। और ये कार्यकर्ता सिर्फ ये चाहता है कि आप उसको आदर सम्मान पूर्वक रिकॉग्नाइज करते रहें, आप उसके काम को मंचों से रेखांकित करते रहें, और कभी-कभार अगर वो अपने कुछ काम लेकर जब आप सत्ता में होते हैं और जिन नेताओं के लिए वो दिन रात खून पसीना बहाता है, उन नेताओं के पास अगर जब वो काम लेकर आए तो उसकी बड़ी आवभगत हो, आवभगत ना भी हो लेकिन उसका काम ना नुकुर करते भी अगर हो जाता है तो इसके बाद भी उसके मन में कोई शिकायत नहीं होती। लेकिन निश्चित तौर पर हर पार्टी देवताओं की पार्टी नहीं है, और जब देवताओं से भी गलती होती है तो राजनीतिक दलों से भी होती है। और यही वजह है कि कार्यकर्ता जब रूठता है तो पार्टियों का भाग्य भी रूठ जाता है। और यही वजह है कि जब पाँच साल चुनाव आते हैं तो हर पार्टी को सबसे पहले जो याद आता है वो कार्यकर्ता होता है। हालांकि बीजेपी के लिए ये अपवाद कहा जा सकता है, क्योंकि बीजेपी एक ऐसी पार्टी है जो पूरे पाँच वर्ष तक चुनाव के पहले भी लगातार बूथ की परिक्रमा करती रहती है, कार्यकर्ता सम्मेलन और कार्यकर्ताओं तक पहुंचती है। लेकिन ये आरोप बीजेपी पर भी लगता है कि कार्यकर्ता की पहले जैसी पूछ परख और मान मनोवल अब नहीं है। वक्त बदलता है तो बहुत कुछ बदलता है, जब पार्टी कॉरपोरेट होती है तो कुछ चीज़ें भी बदलती हैं। कांग्रेस के लिए भी चुनौती ये बहुत बड़ी रही है और कांग्रेस ने बीजेपी से सीख लेते हुए इसे बेहतर करने की कोशिश की है। कितना हुआ है ये चुनाव के नतीजे बताएंगे। लेकिन अमित शाह जो कह गए बहुत साफ है कि चुनाव जिताने वाली टीम मंच पर नहीं बैठती, वो सामने है कार्यकर्ता के तौर पर। और ये कार्यकर्ता को वो ये भी याद दिलाना नहीं भूले कि अगर आपने मध्य प्रदेश हमारे यानी बीजेपी के नाम कर दिया तो अगले पचास साल केंद्र में बीजेपी रहेगी। इससे मध्य प्रदेश का इम्पोर्टेंस, कार्यकर्ता का इम्पोर्टेंस, केंद्र में बीजेपी का इम्पोर्टेंस सब साफ करके वो गए हैं।
और निश्चित तौर पर ये कार्यकर्ता का मनोबल बढ़ाने की एक कोशिश है। आज इसी पर हम बात करेंगे। हमारे साथ जो मेहमान हैं उनसे मिलिए। कांग्रेस के वरिष्ठतम नेता पूर्व सांसद प्रताप भानु शर्मा जी हैं। बहुत स्वागत करता हूं प्रताप भानु जी। डॉक्टर हितेश वाजपेयी हैं, पूर्व अध्यक्ष नागरिक आपूर्ति निगम और बीजेपी के साथ वो चुनाव के रणनीतिकार के तौर पर जुड़े ही रहते हैं, उनका बहुत स्वागत है। मनोज सैनी है हमारे एग्जीक्यूटिव एडिटर। मनोज, पहली टिप्पणी आपकी, क्या मायने निकाले अमित शाह जी के कार्यकर्ता का मनोबल बढ़ाना, ये बड़ा उनका मसला है। दूसरी महत्वपूर्ण बात कि वो ये जानते हैं कि मध्य प्रदेश जीता तो 24 का रण भी बहुत अच्छे से जीता, कैसे देखते हैं आप?
देखिए, ये तो सच है कि मध्य प्रदेश का जो संगठन है, जिसकी तारीफ तो कई बार कई मौके पर होती रही है, और उन्होंने भी कल कुशाभाऊ ठाकरे को दधीची बताकर शायद सब कुछ कह दिया अपनी बात ही बात में, लेकिन क्या अब वो दधीची है? मुझे लगता है ये भी उनके भीतर एक सवाल कौंध रहा होगा, इसलिए उन्होंने ये बात कही। तो वो दधीची बनने की ज़रूरत है, कहीं जो थोड़ी सी कमियां आ जाती है। और कई बार हम ये बात किए हैं कि जब वो सत्ता मिलती है तो सत्ता के साथ कुछ बीमारियां, कुछ चीज़ें आती है, तो हमें लगता है इसीलिए उन्होंने मुगालते भी दूर कर दिए और नसीहत भी दे दी कि मंच पर बैठे कार्यकर्ता, मंच पर बैठे नेताओं से चुनाव नहीं जीता जाता है, मतलब आप मुगालता दूर कर लीजिए। मुगालता इसलिए दूर कर लीजिए कि जो सामने बैठा कार्यकर्ता है, जो बूथ का कार्यकर्ता है, इसको आपको पूछना पड़ेगा, इसको आपको जानना पड़ेगा। आप सिर्फ बैठक भोजन और विश्राम जरूर करिए, लेकिन बैठक भोजन के बाद इनकी दर्द को भी समझ लीजिए, जो थोड़ी सी कमी दिखाई देती तो हमें लगता है बहुत कुछ बात ही बात में उन्होंने कह दिया और उसका असर दिखाई भी दे रहा है, और उस बात की ज़रूरत भी भारतीय जनता पार्टी के भीतर थी। वैसे भी बीजेपी में तो देवतुल्य कार्यकर्ता ही माना जाता है। कांग्रेस की जहां तक बात करें तो कांग्रेस ने भारतीय जनता पार्टी से बहुत कुछ सीखा है। लगातार कमलनाथ, हम कई बार इस मुद्दे को कहते हैं, इस बात को कहते हैं कि हम संगठन की किसी से लड़ाई है तो भारतीय जनता पार्टी के संगठन से है, और इसीलिए कमलनाथ या दिग्विजय सिंह की बात करें या कांग्रेस की बात करें, उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के संगठन से सीख लेते हुए अपनी चीज़ों को कुछ बेहतर किया है। लेकिन बहुत ऐसी चीज़ें हैं शरद जी इस बार 2023 के चुनाव में, ये मुझे लगता है अमित शाह जी भी समझ रहे हैं, इसीलिए वो कह रहे हैं कि आपने यदि मध्य प्रदेश जिताकर हमें दे दिया तो 50 साल तक आप भूल जाइए। और ये बात बिल्कुल सच है कि यदि इस बार भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीत जाती है मध्य प्रदेश से, तो फिर मुझे लगता है इस पर विचार भी होगा, मंथन भी होगा और सोचना पड़ेगा विपक्षी दलों को कि ऐसा क्या है बीजेपी के पास। इसीलिए जोश भी बढ़ गए और जोश के बाद ये समझाइश भी दे गए, जैसे मुगालते दूर करना कहते।
बिल्कुल, 2018 की चूक की तरफ भी इशारा किया उन्होंने और कहा कि 2018 की गलती गलतियां इस बार नहीं करनी है। प्रताप भानु जी, बीजेपी एक एक कदम फूक फूक कर रख रही है। अभी चंद दिनों पहले महामंत्री कैलाश जी का बयान बड़ा ज़बरदस्त था। उन्होंने कहा कि इस बार दावा था उनका कि 160 सीटें लाएंगे और पिछली बार के लिए उनका भी इशारा था कि अति आत्मविश्वास था, लेकिन अब की बार पैर जमीन पर मजबूती से टिके हैं, अति आत्मविश्वास के लिए कोई जगह नहीं। जी।
देखिए शरद जी, जो अमित अमित शाह जी ने इंदौर में बात कही, दो बात तो साफ हो गई कि कार्यकर्ता भाजपा में नेतृत्व से नाराज है, जिसकी वजह से इतनी बात पूरी उन्होंने कार्यकर्ता पर, पोलिंग बूथ पर पूरा ध्यान केंद्रित कर दिया। दूसरी बात, उन्होंने प्रदेश के नेतृत्व को मंच से नकार दिया कि इनके भरोसे जीत नहीं हो सकती, ये भी उनके कंक्लूजन से निकल के आ गया। ये अमित शाह का ऑपरेशन नंबर टू था। पहला तो ये था जब उन्होंने चुनाव समिति बनाकर नरेंद्र तोमर जी को अध्यक्ष बना दिया, प्रदेश चुनाव समिति का, प्रदेश की निर्वाचन समिति जो भी ये कहते हैं, उसमें प्रदेश नेतृत्व को उस समय भी नकार दिया था। और दूसरा स्टेप उन्होंने इंदौर में ले लिया, जिसमें ये बात साफ हो गई और है भी बात सच मध्य प्रदेश में, जिस तरह से प्रशासन की बैसाखी पर इस बार भारतीय जनता पार्टी ने शिवराज सिंह ने मध्य प्रदेश में भाजपा के कार्यक्रमों को लागू किया है, कार्यकर्ता भी नाराज है और जनता में जितना भ्रष्टाचार उस कारण से हुआ, जब प्रशासन को पूरा इन्वॉल्व कर दोगे, कार्यकर्ता कार्यकर्ता का अंकुश नहीं रहेगा और वो बीच में संवाद नहीं रहेगा, तो भ्रष्टाचार तो प्रशासन में होना ही है, चाहे वो खसरे की नकल लेने का हो, चाहे पारिवारिक बंटवारे की बात हो। आज तहसील में, थाने में जितनी भ्रष्टाचार हो रहा है, करप्शन हो रहा है, चाहे वो लाभार्थियों के लाभ देने की बात हो, उसमें ही कमीशन कट जाता है। ये फैक्ट है, जमीन का फीडबैक दे रहा हूं मैं आपके लिए शरद जी, और हमारे हितेश जी भी सुन रहे हैं इस बात को। इस बात को इन्होंने, अमित शाह ने बहुत दो टूक शब्दों में कह दिया, अब माफ करो महाराज, हमारा नेता शिवराज नहीं चलेगा, अब चलेगा माफ करो शिवराज, अब जनता है नाराज।
जी। तो चलिए साहब, ये पॉलिटिकल स्लोगन्स भी अब खुलकर सामने आने लगे हैं और एक नया नारा देने की कोशिश की है कांग्रेस की तरफ से प्रताप भानु जी ने।
नहीं तो अब ये तत्काल आ गया, नारा नहीं है ये, तो इमीडिएट जो आया ध्यान में बता दिया मैंने, क्योंकि वो
जी। नहीं, आज आप बहुत प्रसन्न लग रहे हैं। आप इस पर जी
नहीं नहीं प्रसन्नता हितेश वाजपेयी जी को देख के प्रसन्नता हो जाती है।
मैं उसका कारण बताता हूँ।
चलिए अब हितेश जी को सुन भी लीजिए, आपके प्रिय पात्र हैं वो।
नहीं सुन, नहीं आज प्रिय बात है, बीच में आज नहीं बोल रहे, ये बहुत अच्छी बात है।
जी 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 जी। नहीं, डॉक्टर साहब भी अब गहन गंभीर मुद्रा में जा रहे हैं, क्योंकि जो पा गया है राज वो चुप है, खामोश है, जिसे नहीं है खबर उसमें जोशो खरोश है। तो जी डॉक्टर साहब आपकी बारी।
अरे आपके मुंह से तो वो राजकुमार के डायलॉग अच्छे लगते हैं साहब, वो भी
वो भी सुनाता हूँ सर, वो भी सुनाता हूँ, आप जो कहेंगे हम हम सब प्रस्तुत हैं आपके लिए। जी डॉक्टर साहब।
देखिए, भानु जी के पास समय भी है, उम्र भी है, दस्तूर भी है, क्योंकि राहुल गांधी जी का दौरा निरस्त हो गया है शरद जी आठ तारीख का, खड़गे जी का भी निरस्त खड़गे जी का भी निरस्त हो गया।
<laughs> बन जाएगा, आप चिंता मत करिए।
नहीं, ये तो तथ्य है सर, कोई अपडेट हो तो बताइएगा।
जी जी।
तो दोनों निरस्त हो गए हैं और पिछली बार जब चर्चा हुई थी तो उन्होंने बताया था कि मैं तीस तारीख से निकल जाऊंगा उनकी तैयारी के लिए, तो इसीलिए चुनाव सर पे और भानु जी घर पे और आपसे दरख्वास्त कर रहे हैं कि दो चार शेर और सुनाओ साहब, टाइम तो कटे कुछ। तो ये,
हम घर पे और मैदान में दोनों तरफ है।
क्योंकि भाई लीडर बेस्ड पार्टी है तो स्वाभाविक है शरद जी लीडर नहीं आते हैं तो अच्छा दिग्विजय सिंह जी कर्नाटक और इधर उधर घूम रहे हैं, केंद्र में भी वो समय दे रहे हैं तो वो भी नहीं है, कमलनाथ जी नीचे जा ही नहीं पाते हैं। तो नटशेल में यह है कि चूंकि कांग्रेस के लीडर्स का कोई बड़े कार्यक्रम नहीं है फील्ड में, इसलिए शरद जी आपके पास भी कोई कांग्रेस के कार्यक्रमों की कवरेज आ भी नहीं रही होगी। हाँ, जैसे ही लीडर आएंगे स्वाभाविक है ज़रूर आएगी। तो ये अंतर हमारे और उनके बीच में। और जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ शरद जी, तो नरेंद्र सिंह तोमर जी भोपाल की ओर निकल चुके होंगे और आज रात्रि विश्राम कर के कल से फिर तक जाएंगे। और भानु जी का जो विंध्य है उसमें वो आज दिन भर बैठ के करके आ गए रीवा, सतना और सभी कटनी तक, और जबलपुर से अभी वो यहाँ के लिए निकल आएंगे। तो आप मानकर चलिए कि अमित शाह जी के दाएं बाएं जितने बैठे हैं उन सब के मन की बात अमित शाह जी ने की है और उन्होंने एक जो कहा है वो मान के चलिए तोमर साहब ने कहा है, वही भूपेंद्र यादव जी ने कहा है, वही बात कैलाश जी ने कही है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है शरद जी कि हमारे यहाँ, अच्छा हमारे यहाँ व्यवस्था ही कैडर बेस्ड है शरद जी, तो हमारे यहाँ तो बूथ पर ही चुनाव लड़ा जाता है, आपने हमेशा देखा होगा। हम लोग बूथ पन्ना, बूथ अध्यक्ष, बूथ प्रभारी इसी में लगे रहते हैं, बूथ विस्तारक योजना, और इसको घने तौर पे नीचे तक करते हैं। अभी मंडल पे हमारे कार्यक्रम चल रहे हैं, मनोज जी को पूरी जानकारी है, आ, कल भी कुछ लगातार बैठ के हैं उसको लेकर। तो हम कार्यकर्ता केंद्रित पार्टी है, वो लीडर सेंट्रिक पार्टी है। ये हम दोनों के स्वभाव है शरद जी। उनके यहाँ लीडर फेल हुआ तो उनके यहाँ सत्ता फेल हो गई सभी चीज़ में, और हमारे यहाँ पर यदि कार्यकर्ता फेल हुआ शरद जी तो सब हम तो खड़े ही कार्यकर्ता की बुनियाद पे हैं। और मैं आपको यहाँ से विश्वास दिला दूं कि हम इतने आत्मविश्वास से भरे हैं शरद जी कि मैं आपके साथ रोज़ बैठता हूँ, मैं आपको बिल्कुल सुनिश्चितता से कह देता हूं कि बनने वाली सरकार में मेरी कोई महत्वाकांक्षा नहीं है कि मैं उसका उसमें किसी पद को पाऊं। मैं अपनी पार्टी को सरकार में देखना चाहता हूं। मैं चाहता हूं कि जैसे बिजली, सड़क, पानी के मुद्दों को हमने चुनावी मुद्दों से आज शरद जी हटा दिया है। बारिश चालू हो गई है शरद जी, अभी आपके पास खबरें नहीं आई हैं, मैं इंतज़ार कर रहा हूँ क्योंकि बारिश में आमतौर पर सड़कें खुलती हैं। फिर भी मैं खुश हूँ। सौ आर ओ बीज़ का हमने रेलवे ओवरब्रिज का टारगेट आपको मालूम है पीडब्ल्यूडी मंत्री जी ने लिया हुआ है, केवल एक विभाग जो हमारी है हंड्रेड आर ओ बीज़ शरद जी, तो ये हमको पूरा करना है। तो मुझे लगता है कि मेरा जीवन अच्छा है साहब, मैं पेशे से डॉक्टर हूँ, मरीजों की सेवा करता हूँ और साथ साथ जो नेशनल कंट्रीब्यूशन देना होता है वो भारतीय जनता पार्टी के सहारे एक अपना देने का प्रयास करता हूँ कि भारत के पुनर्निर्माण की ताकत बनूं। और बॉटम लाइन देखिए मोदी जी दे गए हैं शरद जी, बहुत महत्वपूर्ण है। मैंने बार बार आपसे कहा लोकसभा और विधानसभा का कैंपेन टाइम एक ही है हमारे पास, और इसीलिए बड़े लीडर्स आपको दिख रहे हैं। तो क्योंकि ये केवल स्टेट का कैंपेन नहीं है शरद जी, तो हमारा नेशनल एजेंडा बहुत फिक्स है। और वो क्या है कि साहब मोदी जी का तीसरा टर्म, मोदी जी ने कहा है मुझे तीसरे टर्म में भारत को तीन million top three sorry top three economies में लेकर आना है, ये मेरे अगले टर्म का टारगेट है।
जी चलिए जी जी
तो उन्होंने अपना टारगेट गारंटी है। तो सर ये बहुत बड़े शब्द हैं सर।
चलिए जी जी मनोज जी
तो मुझे लगता है हम इसके लिए काम करना चाहते हैं शरद जी, और जनता हमको अवसर दे रही है। बाकी आप शेरो शायरी भानु जी के साथ करते रहिएगा।
मनोज जी,
आप, आपके साथ भी हो जाएगी।
<laughs> चुनाव के बाद शायद समय मिले सर।
वो तो
जी
महत्वपूर्ण बात यह भी है कि अमित शाह जी जिस तरह से लगातार उनके दौरे हो रहे हैं, मैसेजिंग है, और सबसे महत्वपूर्ण बात है जिसको पूरी बीजेपी आत्मसात करती है कि कार्यकर्ता ही वो धुरी है जो बीजेपी के लिए सरकार बनाने का बिंदु है। एक और महत्वपूर्ण बात जिसकी तरफ डॉक्टर हितेश वाजपेयी ने भी इशारा किया कि बीजेपी इन पांच राज्यों के चुनाव को लोकसभा की पूर्व पीठिका के तौर पर देख रही है, यानी वो ये मान रही है कि इसी के साथ हम कैंपेन, बिल्कुल सही बात है कि हम लॉन्च कर दिया हमने लोकसभा के लिए। आपको याद होगा कि भोपाल में हुई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की रैली एक तरह से लोकसभा चुनाव का ही आ, उसके प्रचार का शंखनाद थी। तो बीजेपी बहुत ताकत से इन पांच राज्यों के साथ ही लोकसभा चुनाव की कैंपेनिंग भी शुरू कर रही है और इसीलिए इन पांच राज्यों के चुनाव में मोदी जी का चेहरा भी बहुत अहम है। मध्य प्रदेश हो, राजस्थान हो, छत्तीसगढ़ हो या दो अन्य राज्य हों जिसमें एक पूर्वोत्तर का राज्य भी है। मोदी जी एक अहम चेहरा इस चुनाव में इसलिए हैं कि वो अपनी लोकप्रियता के शिखर पर हैं। कार्यकर्ता नरेंद्र मोदी जी, स्थानीय लीडरशिप शिवराज सिंह चौहान जी, इस तरह का कॉम्बिनेशन, यही बीजेपी की रणनीति है।
बिल्कुल, देखिए शरद जी, और हमें लगता है भारतीय जनता पार्टी मोदी जी को या मोदी जी अपने आप को घर घर पहुंचाने में सफल भी रहे। कुछ अभी हाल ही में मैं एक कार्यक्रम के दौरान गया तो कुछ बच्चे मुझे मिले और बच्चों से जब बात हो रही थी तो बच्चों, देखिए बच्चों का राजनीति में इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, लेकिन बच्चों से हम पूछ तो सकते ही हैं कि आपका कौन है प्रधानमंत्री या आप किसको जानते हैं। तो मुझे लगता है बच्चे वो जो कह रहे हैं वो बच्चे नहीं कह रहे होंगे, निश्चित रूप से उनके घरों में ये बात हो रही होगी। तो घर घर प्रधानमंत्री मोदी को पहुंचाने में भारतीय जनता पार्टी सफल हो गई या मोदी खुद अपने कामों के जरिए पहुंच पाने में सफल हो गए। और इसीलिए आप देखिए कोई भी मंच हो, कल भी अमित शाह जी जिक्र 2024 का कर गए, बार बार मोदी जी का उन्होंने जिक्र किया, शिवराज जी भी वैसे ही चेहरा है मध्य प्रदेश का, या फिर हम खुद प्रधानमंत्री मोदी की बात करें जिसका जिक्र आप भी कर रहे थे, तो हमें लगता है निश्चित रूप से मोदी के चेहरे पर तो भारतीय जनता पार्टी बढ़ी रही है, लेकिन कुछ जो कमियां दिखाई दे रही थी जैसे संवाद, समन्वय, आप हाल ही में देखिए जो सूचियाँ घोषित हुई है उसमें सभी लोगों को जगह मिल गई है। जैसे घोषणा पत्र समिति है तो जयंत मलैया जैसे लोग दिखाई दे रहे हैं जिनको प्रमुख बना दिया। थोड़ी देर पहले उनसे भी बंसल न्यूज़ की बात हो रही थी, उन्होंने भी कहा कि कोऑर्डिनेशन बहुत अहम होता है और हम उसकी तरफ बहुत बेहतर तरीके से बढ़ रहे हैं। तो हमें लगता है जो कमियां हैं उसकी तरफ इशारा भी अमित शाह जी ने किया और उसको सुधारने का प्रयास भी किया, और इसीलिए कांग्रेस भी अब उन चीज़ों को समझ रही। देखिए, जब बहुत ज़्यादा सक्रियता भारतीय जनता पार्टी की बढ़ती है तो चिंता की लकीरें निश्चित रूप से कांग्रेस के भीतर ही बढ़ेगी।
जी।
तो हमें लगता है दोनों दल उस तरफ काम कर रहे हैं और जो कमियां थी जो संवाद या समन्वय की। और एक और खबर है कि संभावना यह है कि अब चार तारीख को फिर महाकौशल के दौरे पर आ सकते हैं अमित शाह जी, बारह को प्रधानमंत्री सागर आ सकते हैं। तो आप समझ रहे हैं बिल्कुल निश्चित रूप से तेईस में चौबीस तो दिखाई दे ही रहा।
पहले अगस्त में प्रधानमंत्री का एक सरप्राइज विजिट भी संभावित है, राजधानी का भी, और शायद वो राजधानी भोपाल भी आ सकते हैं।
जी।
तो ये बताता है कि केंद्रीय नेतृत्व तो मध्य प्रदेश को लेकर उसकी गंभीरता कितनी है और प्रधानमंत्री के साथ किस तरह से इस कैंपेन को पांच राज्यों के और लोकसभा के बीजेपी आगे बढ़ा रही है।
सुरजेवाला को आज ही प्रभारी बनाया चुनाव का।
जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ, वो भी बहुत काबिल नेता हैं कांग्रेस के और पिछले चुनाव में अखिल भारतीय मीडिया प्रचार प्रमुख कांग्रेस के वो थे और आए थे वो मध्य प्रदेश।
जी जी।
प्रताप भानु जी, ये बीजेपी की एक बड़ी कारगर कोशिश है जिसकी तरफ मनोज जी ने भी इशारा किया कि मोदी जी को उन्होंने लगभग लगभग उत्तर भारत की विशेषकर हम बात करेंगे जहां करीब सवा दो सौ सीट लोकसभा में बीजेपी के पास है, वहां मोदी जी को वो घरों में पहुंचाने में कामयाब रही है और उन उपलब्धियों के साथ जो भले ही विपक्ष जिनको निशाने पे लेता हो, लेकिन उत्तर भारत का एक बड़ा हिस्सा जो है वो मानता है कि मोदी जी, ये सर्वे कहते हैं, ये हमारा आकलन नहीं है, इसकी तैयारी आपको भी करनी होगी। राहुल गांधी जी हों, आपके प्रियंका जी हों, तमाम और जो आपकी पॉलिसीज़ हैं, नीतियां हैं, जिस तरह से सोशल मीडिया और तमाम माध्यमों का उपयोग करके बीजेपी ने ये काम किया है, आपको भी पॉलिसी और लीडरशिप इसके जरिए लोगों तक पहुंचना एक चुनौती है आपके लिए।
शरद जी, एक बात तो साफ समझ लीजिए कि ये चुनाव मोदी जी का चुनाव नहीं, ये प्रदेश के सरकार का, प्रदेश के चेहरे पर चुनाव है। और उन्होंने साफ, अमित शाह हो चाहे मोदी जी हो, ये समझ लिया है कि प्रदेश में उनके कोई चेहरा नहीं है जिसके दम पर या जिसके नाम पर चुनाव लड़ा जा सकता है।
डरते क्यों है साहब मोदी जी से?
इसलिए पूरी कमांड पहले भूपेंद्र यादव को भेज दिया, उनको वैष्णव को भेज दिया, फिर इन्होंने बना दिया नरेंद्र सिंह तोमर जी को, अब पूरा इंचार्ज इन्होंने अमित शाह को ले लिया।
वैष्णव जी।
तो उन्होंने एक तरह से स्वीकार तो कर दिया है कि प्रदेश की सरकार और उनका चेहरे जो भी है मध्य प्रदेश में वो फ्लॉप हो चुके हैं।
ये तो हम इन लोगों को हटा ले तब आप खुश होंगे, ऐसा लग रहा है।
और और जब इसका जवाब हम देंगे और जब मोदी जी का चुनाव आएगा तो उसका जवाब भी जनता देगी। आज प्रदेश में क्योंकि भाजपा की सरकार भ्रष्टाचार में, बेरोजगारी में, किसानों के कर्ज माफी में, किसानों की तकलीफ में और चालीस लाख लोग मध्य प्रदेश में बेरोजगार है, झूठी घोषणाएं हो रही हैं और एक के बाद एक स्कैंडल आ रहे हैं। कहीं वो महा महाकाल लोक कहा जाता है, कहीं पटवारी भर्ती में आ जाता है। आप देखिए तो कोई काम ईमानदारी से हो नहीं सकता। ये इस बात का प्रमाण है कि इन्होंने,
चलिए सर, वक्त कम है मेरे पास, वक्त कम है। प्रताप भानु जी,
सर सर सर,
अमित शाह ने समझा दिया है कार्यकर्ताओं को कि अब नेताओं के भरोसे नहीं।
डॉक्टर वाजपेयी, बहुत शीघ्रता
हाँ सर
पर अमित शाह को भी
से आपका जवाब।
सर हमारा हमारा तो सबसे बड़ा स्कैंडल है कि हम एक करोड़ पच्चीस लाख महिलाओं को दो किस्त लाडली बहना की दे चुके हैं शरद जी।
पांच साल के बाद याद आई कार्यकर्ताओं की। हम तो कार्यकर्ताओं की दम पे चुनाव लड़ेंगे। अगले चुनाव में हमारी कार्यकर्ताओं की टीम
हमारा
जी
तैयार है, हमारे नेता कमलनाथ उनके चेहरे पे हम चुनाव लड़ेंगे।
सबसे बड़ा स्कैंडल है कि यूरिया की जो बोरी तीन हजार रुपए की अमेरिका में जाती है, हमारे यहाँ तीन सौ रुपये में मिलती है।
ये बता दें कौन सा, ये कौन सा किसके चेहरे पे चुनाव लड़ेंगे हितेश वाजपेयी, बता दें।
हमारा सबसे बड़ा स्कैंडल है मोदी जी का और भारतीय जनता पार्टी का कि जो चावल अमेरिका में ढूंढे नहीं मिल रहा है, वो चावल हमारे यहाँ पीडीएस में भरपूर मात्रा में बांटा जा रहा है।
इनके पास तो एक गृह मंत्री नकार गए इनके चेहरे को, ना उन्होंने शिवराज की बात करी, ना नरेंद्र सिंह तोमर की बात करी, ना ज्योतिरादित्य सिंधिया की बात करी, सबके मन में लड्डू फूटते रहे।
और ये सोचिए, हमारा सबसे बड़ा गारंटी है स्कैम की कि हम लोग ये तीसरी बार चुनने पर मोदी जी ने डंके की चोट पर कह दिया है कि दुनिया की तीन इकोनॉमी में भारत होगा।
अरे छोड़ो, 2018 में जनता आईना दिखा चुकी है, कांग्रेस का कार्यकर्ता आपको आईना दिखा चुका है, हार गए।
बोले मेरे को आना ही इसीलिए है कि मेरे को भारत को दुनिया की तीन इकोनॉमी में लाना, गारंटी दी है ये।
ये भ्रष्टाचार से बनी हुई सरकार है। शिवराज का चेहरा एक्सपोज हो गया, जनता, जनता के मैंडेट को आपने नकारा है।
तो एक तरफ इनकी गारंटी है जो हिमाचल और कर्नाटक और कहीं हो नहीं पा रही है। अब देखिए भानु जी इस उम्र में देखिए मुझसे लड़ रहे हैं और रुक नहीं रहे क्योंकि उनको मालूम है मेरी बातें यदि दर्शकों तक पहुंच गई तो वोट तो भाजपा को ही जाएगा, चाहिए कुछ
2018 में आपको हटा दिया था, अब किस मुंह से जनता के सामने जाओगे? कुछ किया नहीं और आप जा रहे हो जनता के सामने।
चलिए,
अब अब किसका चेहरा लेके
रोक नहीं पाएंगे।
बहुत शुक्रिया प्रताप भानु जी, बहुत शुक्रिया डॉक्टर हितेश वाजपेयी, बहुत शुक्रिया मनोज जी।
जा रहे हो? ये कोई नरेंद्र मोदी का चुनाव नहीं है।
तो कुल मिलाकर निश्चित तौर पर बीजेपी की रणनीति कार्यकर्ता केंद्रित है और सही समय पर बीजेपी ने उस मर्म को छुआ है जिसको लेकर मध्य प्रदेश में इस चुनाव के पहले से काफ़ी बातें हुई हैं। और ये भी माना गया है कि अगर कार्यकर्ता को ठीक तरीके से संयोजित करके चुनाव के इस रथ में जोड़ दिया गया और निश्चित तौर पर एक कुशल सारथी की भूमिका में भी किसी वरिष्ठ कार्यकर्ता को लेकर बीजेपी आगे बढ़ती चली गई तो उसकी सफलता में ये महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। ये तो वक्त बताएगा, जनता का मन बताएगा, लेकिन इतना ज़रूर है कि अमित शाह उस कुशल सारथी की भूमिका भी निभा रहे हैं जो मध्य प्रदेश में पार्थ रूपी शिवराज जी और तमाम नेताओं को, वीडी शर्मा जी को एक ज्ञान देते हुए आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे हैं। और दूसरी तरफ कांग्रेस भी कहीं पीछे नहीं है। कमलनाथ जी चुपचाप अपने होमवर्क के साथ, केंद्रीय नेतृत्व के पूरे विश्वास और भरोसे के साथ बीजेपी की गतिविधियों को गौर से, उत्सुकता से देखते हुए अपनी अपनी रणनीति में व्यस्त हैं। नतीजा फिर कहेंगे जनता जनार्दन के हाथ में है और वो भी सोच रही होगी कि किधर जाना है। आगे देखिए छत्तीसगढ़ आज का मुद्दा, टिकट पर किट किट। नमस्कार।